Hello everyone, welcome to yummy recipes kitchen. आज मैं आपके लिए बहुत ही डिलीशियस सी सैंडविच की रेसिपी लेकर आई हूँ। ये काफ़ी डिफरेंट तरीके से बनकर रेडी होता है, लेकिन खाने में बहुत ही मज़ेदार लगता है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए फिर इस मज़ेदार से सैंडविच को बनाना शुरू करते हैं। इस डिलीशियस सैंडविच को बनाने के लिए सबसे पहले पैन में डालेंगे वन टेबल स्पून के जितना ऑयल। ऑयल जब हल्का सा गर्म हो जाएगा तो इसमें एक मीडियम साइज़ के प्याज को फाइन चॉप करके डालेंगे। प्याज को हाई फ्लेम पर एक से डेढ़ मिनट तक फ्राई करेंगे। मैंने प्याज को फ्राई करने के लिए यहाँ पर ऑयल का इस्तेमाल किया है। आप ऑयल की जगह Butter का भी इस्तेमाल कर सकते हो। प्याज को हल्का सा फ्राई करने के बाद अब मैं इसमें टू टेबल स्पून के जितनी शिमला मिर्च को बारीक कट करके डाल रही हूँ और टू टेबल स्पून के जितनी ही गाजर ऐड कर रही हूँ। गाजर को मैंने ग्रेटर से ग्रेट करके इसमें डाला है। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिलाएँगे और हाई फ्लेम पर इन्हें एक से डेढ़ मिनट तक फ्राई करेंगे। इन्हें हमें बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है, बस हल्का सा सौटे करना है। तो इस पॉइंट पर आप इसमें अपनी पसंद की कोई भी सब्ज़ी ऐड कर सकते हैं, जो आपको पसंद हो आप वो इसमें ऐड कर सकते हैं। सब्जियों को सौटे करने के बाद आप इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले मैं इसमें डाल रही हूँ आधा छोटा चम्मच नमक, आधा टीस्पून ही इसमें Chilli flakes ऐड करेंगे और साथ ही हाफ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर डालेंगे। अब इन्हें अच्छे से मिलाएँगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद अब फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे साइड में रखेंगे। अब मैंने यहाँ पर तीन उबले हुए आलू लिए हैं। आलू को मैंने फॉक से अच्छी तरह से मैश कर लिया है। आप चाहें तो आलू को ग्रेटर से ग्रेट भी कर सकते हो। आलू को अच्छी तरह से मैश करने के बाद अब हमने जो वेजिटेबल्स फ्राई करके रखी थी वो इसमें डालेंगे। अब हम इस पॉइंट पर इसमें कुछ मसाले और ऐड करेंगे। तो टेस्ट के अकॉर्डिंग मैं इसमें नमक डाल रही हूँ। हाफ टी स्पून इसमें Chilli flakes डालेंगे, हाफ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर डालेंगे और साथ ही इसमें हाफ टी स्पून चाट मसाला डालेंगे। चाट मसाले की जगह आप इसमें अमचूर पाउडर भी ऐड कर सकते हो। अब इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। तो अब देखिए ये हमारी चटपटी स्टफिंग बनकर तैयार हो गई है। तो अभी हम इसे साइड में रखेंगे। अब लेंगे दो ब्रेड के स्लाइसेस और इसमें एक स्लाइस पर हम Tomato ketchup लगाएँगे। तो मैंने यहाँ पर वाइट ब्रेड के स्लाइस लिए हैं, आप चाहे तो यहाँ पर ब्राउन ब्रेड के स्लाइसेस भी ले सकते हो। अब इस पर केचप लगाने के बाद अब हमने जो स्टफिंग तैयार की थी वो इस पर रखेंगे और इस पर अच्छी तरह से स्प्रेड कर देंगे। इसे अच्छी तरह से लगाने के बाद अब हम दूसरे ब्रेड का स्लाइस लेंगे और इस पर वेज Mayonnaise लगाएंगे। वेज Mayonnaise की जगह आप यहाँ पर ग्रीन चटनी का इस्तेमाल भी कर सकते हो। अब स्लाइस पर Mayonnaise लगाने के बाद अब हम इस पर थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर स्प्रिंकल कर देंगे।
अब इस स्लाइस को हम दूसरे स्लाइस पर रखेंगे। तो अभी हमारा सैंडविच बनकर रेडी हो गया है। तो अब हम इसे टोस्ट करेंगे। तो इस सैंडविच को टोस्ट करने के लिए एक पैन पर वन टेबल स्पून Butter डालेंगे। Butter के मेल्ट होने के बाद सैंडविच को इस पर रखेंगे और इसे लो फ्लेम पर एक से दो मिनट तक टोस्ट कर लेंगे ताकि इस पर बहुत अच्छा गोल्डन ब्राउन कलर आ जाए। अब दो मिनट बाद इसे दूसरी तरफ पलटेंगे तो आप देख सकते हो इस पर कितना अच्छा गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है। अब इसमें वन टेबल स्पून Butter और ऐड करेंगे और इसे दूसरी तरफ से भी एक से दो मिनट तक गोल्डन ब्राउन कलर आने तक इसे टोस्ट करेंगे। अब इसे दूसरी तरफ से भी दो मिनट तक टोस्ट कर लिया है। तो अब आप देखिए हमारा सुपर डिलीशियस सैंडविच बनकर रेडी हो गया है। अब हम इसे बीच में से कट करेंगे। इसे कट करने के बाद मैंने इस पर ये बेसन के सेव स्प्रिंकल किए हैं। इन्हें डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद हो तो डालें, नहीं तो आप इसे स्किप कर दें। ये देखिए हमारा बहुत ही टेस्टी सैंडविच बनकर रेडी हो गया है। इसे बनाना बहुत ही आसान है, बहुत कम टाइम में बहुत आसानी से ये बन जाता है। तो आप भी इस आसान सी रेसिपी को एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई रेसिपी के साथ।